Hello friends, welcome to your channel catalyst Soni and this is Soni Singh. Friends, जैसे कि आप जानते हो चार बजे के क्लास में हम लोग जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर रहे हैं और इसके पहले हम लोगों ने एमसीक्यूज़ जो है childhood का कर लिया है और अब हम लोग जो है लॉन्ग क्वेश्चन आंसर देख रहे हैं। लॉन्ग क्वेश्चन आंसर में कल हमने जो है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट देखा है, इसी तरह से जो है हम आगे बढ़ेंगे। तो आज का हमारा इम्पॉर्टेंट टॉपिक क्या है, इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से हैं जो कि एग्जाम में आपके आएंगे childhood and growing up से, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन भी देखेंगे, साथ ही साथ हम आंसर भी देखेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए। देखिए, अभी तक हमने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट यानी कि वृद्धि एंड विकास से था कि किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब हम विकास की अवस्थाएं से देखेंगे। कल भी मैंने आपको बताया था कि वृद्धि विकास के बाद जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है अवस्था से आता है, जो ह्यूमन डेवलपमेंट की जो अवस्थाएं हैं, विकास की अवस्थाएं, उससे आता है। तो आज हम देखेंगे कि पहले तो इसमें क्वेश्चन किस तरह से आता है वो देखेंगे। तो देखिए, क्वेश्चन इसी तरह से रहेगा। पहले तो विकास का पूछेगा कि विकास से आप क्या समझते हो, तो जो हमने डेवलपमेंट किया है वही रहेगा। फिर है बाल विकास की विभिन्न अवस्थाएं कौन कौन सी है, विवेचना कीजिए। मेन हमारा इस क्वेश्चन में मेन ये है कि अवस्थाएं पूछता है। फिर दूसरा क्वेश्चन देखिए अथवा में रहेगा, इसी तरह से भी पूछ सकता है, विकास का अर्थ क्या है और बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का वर्णन कीजिए। फिर वही है, विकास के अर्थ स्पष्ट करते हुए बालक के विकास से संबंधित महत्वपूर्ण अवस्थाओं का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन देख सकते हैं, अभिप्राय, अर्थ एंड अर्थ को स्पष्ट करते हुए अवस्था को बताना, ठीक है। तो ये अर्थ और जो है और किसे कहते हैं हमने किया हुआ है, तो इसको मैं थोड़ा सा शॉर्ट में ही बताऊंगी। वो आपको पहले वाले ही क्लास से जो हमारा प्रीवियस क्लास हुआ है जिसमें हमने विकास का डेफिनेशन परिभाषा बताया, वहीं से आप लिखेंगे और डिटेल में, जिसमें कि फिलोसफर्स के डेफिनेशन के साथ, ठीक है। अभी हम थोड़ा सा लेकिन फिर भी आ, कर ही लेते हैं। विभिन्न मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि विकास भिन्न भिन्न अवस्थाओं को लांघने वाली एक प्रक्रिया है। बच्चों के संबंध में किए गए विभिन्न प्रकार के अध्ययनों से भी यह स्पष्ट होता है कि भिन्न भिन्न आयु में बच्चों में विशिष्ट प्रकार के विकास होते हैं। ये तो हम अगर रियल लाइफ से कनेक्ट करें तो हमें ऐसे ही पता चल जाता है कि ये किस कैसे जो है एक दूसरे से कनेक्टेड है। अगर आप देखेंगे तो बच्चे का जो है, एक बच्चा जब जन्म लेता है तो वो छोटा रहता है, फिर धीरे धीरे उसका ग्रोथ होता है और वो उसका बिहेवियर भी चेंज होता है। तो उन सभी चीज़ों को जो है अवस्थाओं में बता दिया गया, अवस्थाओं में डिफाइन किया गया है। यही कारण है कि एक विशेष अवस्था में होने वाले विकास को हम इस अवस्था से पहले और बाद की अवस्थाओं में होने वाले विकास से अलग कर सकते हैं। विकास की प्रत्येक अवस्था की अपनी विशिष्ट व्यवहार शैली होती है। हालांकि यह सत्य है कि विकास की इन विभिन्न अवस्थाओं के बीच कोई ऐसी निश्चित रेखा नहीं है जो इनको एक दूसरे से अलग कर सकती है। फिर भी बच्चों के बारे में किए गए विभिन्न अध्ययनों के आधार पर यह पता चलता है कि बच्चों की विकास प्रणाली को विभिन्न विकासात्मक अवस्थाओं में बांटा जा सकता है। जो ये विकासात्मक अवस्थाएं हैं इसमें बांटा जा सकता है। विकासात्मक अवस्थाओं की शुरुआत गर्भधारण से होती है। तो सबसे पहला जो इसकी अवस्था, ये क्वेश्चन पूछ भी सकता है ऑब्जेक्टिव में कि सबसे पहली अवस्था कौन सी है, तो गर्भधारण के, के समय शुरू होती है। व्यक्ति जब तक परिपक्वता के स्थान तक नहीं पहुंचता है तब तक ये चलती रहती है। तो इससे हमारा सेकंड जो पॉइंट है वो क्लियर हुआ कि विकास जो है निरंतर चलने वाली एक प्रक्रिया है। ठीक है, अभी हमारा मेन फोकस जो है स्टेजेस पे है। देखिए स्टेजेस जो है ना इसके हर कोई अलग अलग बताया है। अगर आपको याद हो तो हम लोग एमसीक्यूज जब कर रहे थे तो पूछ रहा था ना कि रॉस के अनुसार जो है कितने सालों तक बताया गया शैशवावस्था, प्रारंभिक बाल्यावस्था कितने साल तक है, तो उत्तर बाल्यावस्था कितने साल, ये आपने ध्यान दिया होगा। तो ये यहीं से पूछा जा रहा था वो क्वेश्चन। इसमें हर किसी ने, पियाजे ने अपने तरीके से अवस्थाएं बताई हैं, रॉस ने अपने तरीके से बताई हैं, शैले ने अपने तरीके से, शैले का भी बहुत ज़्यादा पूछता है तो इसको ध्यान दीजिएगा, काल्सनिक ने अलग तरीके से बताया है। तो सबका जो है अवस्थाएं अलग अलग हैं। तो अगर नाम दे करके अगर अवस्था पूछता है तो आपको ये तो याद करना पड़ेगा एनी how, आप समझ लीजिए, क्योंकि हम प्रीवियसली जो है एमसीक्यूज देख करके आ रहे हैं। जो हमने टोटल एमसीक्यूज किया उसमें से हमें मोस्ट ऑफ जितने भी अवस्थाएं मिली वो नाम के साथ ही मिल रही थी। रॉस हो, कॉलिस्निक हो, शैले हो, शैले का बहुत ज़्यादा पूछा गया था। तो इस तरह से आपको सभी के नाम के साथ उनकी अवस्थाओं को लर्न करना है। जैसे रॉस के अनुसार शैशवावस्था जो है एक से तीन साल माना गया है। रॉस ने अपनी चार अवस्थाएं जो टोटल बताई हैं उसमें से शैशवावस्था को एक से तीन साल माना है। इन्होंने जो है बाल्यावस्था को दो पार्ट में डिवाइड किया, तो प्रारंभिक बाल्यावस्था को तीन से छः एंड उत्तर बाल्यावस्था को छः से बारह एंड किशोरा बाल्यावस्था को बारह से अठारह, ये चार तरीके से इन्होंने डिवाइड किया है रॉस ने। ठीक है, शैले जो बहुत ज़्यादा पूछा गया था, इन्होंने तीन ही अवस्था में बांटा है फ्रेंड्स। ये कितने फ्रेंड अवस्था में बांटे? तीन। इन्होंने बाल्यावस्था को दो अवस्थाओं में नहीं डाला है। शैशवावस्था को ये जीरो से फाइव ले ले रहे हैं, जन्म से लेकर पाँच साल तक। ये क्वेश्चन आया था कि शैशवावस्था शैले के अकॉर्डिंग कितना है, तो ये जीरो से पाँच साल तक लेते हैं। अगर हम एवरेजली देखें तो शैशवावस्था को सभी की परिभाषाओं को देखने के बाद एक जो कॉमन व्यू निकला था उसके अनुसार जो है जीरो से दो ईयर्स वर्ष है, जीरो से दो साल तक को जो है हम शैशवावस्था कहते हैं। लेकिन शैले के अनुसार जीरो से पाँच है। बाल्यावस्था को इन्होंने छः से बारह रखा है और किशोरावस्था को इन्होंने बारह से अठारह रखा है।
तो शैले का ये हो गया। कॉलेस्निक ने क्या बोला है? कॉलेस्निक ने तो देखिए आप यहाँ पे सात सेवन टाइप्स को है इन्होंने डिफाइन किया है, क्योंकि इन्होंने गर्भधारण से स्टार्ट किया है, उसके बाद से हर एक चीज़ों को इन्होंने डिफाइन किया है। अर्ली इन्फेंसी भी बताया है, <clears throat> late infancy बताया है, childhood को दो पार्ट में रखा है। तो इस तरह से इनका तो सेवन टाइप्स है। और ये भी क्वेश्चन पूछा हुआ था कि कॉलेस्निक के अंतर्गत जो है अर्ली इन्फेंसी का क्या है मतलब, तो देख लीजिए। तो इन्होंने साथ में सबसे पहले बताया कि गर्भधारण से लेकर जन्म समय तक, यानी कि जैसे बच्चे गर्भ में आया और जन्म से पूर्व तक का जो काल, प्री नटल पीरियड बोला है कॉलेस्निक ने। क्या बोला है? Pre natal period. फिर है न्यू नटल पीरियड, जैसे जन्म बच्चा लिया और उसके बाद तीन से चार सप्ताह का, यानी कि एक महीने तक का, जीरो से एक महीना, महीना में भी काउंट हो रहा, मंथ में, वन मंथ को इन्होंने नियोनटल बोला है। आरंभिक शैशव अवस्था यानी अर्ली इन्फेंसी एक से पंद्रह महीने तक, यानी कि एक साल से बोल सकते हैं एक साल तीन महीने तक का रखा है इन्होंने। आ, फिर उसके बाद अंतर शैशव यानी कि लेट इन्फेंसी इन्होंने रखा है पंद्रह महीने से लेकर तीस महीने तक। पंद्रह महीने से लेकर के इन्होंने कितना रखा है? तीस महीने तक, यानी ढाई साल, ठीक है। childhood को इन्होंने जो डिफाइन किया है, पूर्व बाल्यावस्था दो पार्ट में childhood को रखा है। पूर्व बाल्यावस्था को दो से पाँच साल बोला है और मध्य बाल्यावस्था को छः से बारह साल बोला है। कितना? छः से पाँच तक इन्होंने पूर्व बाल्यावस्था रखा है एंड मध्य बाल्यावस्था छः से बारह है। किशोरावस्था को बारह से इक्कीस रखा है। याद रखिए इक्कीस ले जाने वाले कॉलेस्निक ही है। इनका सबसे लंबा जो है वो विकास की प्रक्रिया है। जब बच्चा जब गर्भ में आता है तब से स्टार्ट हो जाता है और इक्कीस वर्ष तक का है इन्होंने काउंटिंग किया है कि आ, किशोरावस्था को इक्कीस वर्ष तक का काउंट करने वाले पहले फिलोसोफर मुझे दिख रहे हैं कॉलेस्निक, ठीक है। ईवी हरलॉक, हरलॉक का भी पूछा गया था। जन्म पूर्व की अवस्था को प्रीनटल स्टेज इन्होंने बोला है, जो कि दो सौ अस्सी दिन के लिए होता है। शैशवावस्था को जन्म से दो साल तक, टू इयर्स तक, शिशुकाल को दो वर्ष तक, सॉरी यहाँ पे शैशवावस्था को जन्म से दो सप्ताह तक, दो सप्ताह, टू वीक्स ओनली। शिशुकाल को बेबीहुड का नाम दिया है, दो वर्ष तक है। बाल्यकाल यानी childhood को दो से ग्यारह या बारह वर्ष तक, इसको दो पार्ट में डिवाइड किया। अर्ली childhood जो है दो से छह वर्ष हो जाएगा एंड सात से बारह जो है लेटर childhood है। किशोरावस्था को इन्होंने ग्यारह से तेरह, इसको भी किशोरावस्था को भी इन्होंने दो पार्ट में डिवाइड किया है। प्री एडोलेसेंस जिसको ग्यारह से तेरह वर्ष तक रखा है और जो है इसके बाद से इनका जो है एडोलेसेंस होगा, जो कि उन्होंने रखा है चौदह वर्ष से लेकर के अट्ठारह वर्ष तक। ये एडोलेसेंस वाला निकल गया है पार्ट, लेकिन आप लोग इसमें ये कर लीजिएगा, ठीक है। प्री नटल जो है इसमें जो है एडोलेसेंस का जो है इन्होंने रखा है तेरह से या चौदह से रखिए, चौदह से रखा है अट्ठारह, ये एडोलेसेंस का है इनका हरलॉक का, ठीक है। अब चलिए, जन्म से पूर्व की अवस्था प्रीनटल पीरियड किसे कहते हैं, इसको हम अब हम ओवरऑल देखेंगे कि कौन कौन सा होता है। तो यह विकास की वह अवस्था है जो गर्भधारण से लेकर बालक के जन्म तक लेने की अवस्था है। जैसे ही बच्चा जो है गर्भ में आता है और उसके बाद जब तक उसका जन्म होता है उसको हम प्रीनटल पीरियड यानी जन्म से पूर्व की अवस्था, जन्म लेने से पहले की अवस्था को काउंट करते हैं। जैसे ही आ, इसके बाद इस अवस्था में भ्रूण नौ महीने तक तेज गति से माता के गर्भ में विकसित होता रहता है। इस अवस्था में सूक्ष्म निषेचित कोश को नंगी आंखों से नहीं देखा जा सकता। बाद में यह सूक्ष्म निषेचित कोश पूर्ण विकसित बच्चे का रूप धारण कर लेता है। तो ये यहाँ इसको भी जो है प्री नटल पीरियड को भी जो है बहुत सारे श्रेणियों में बांटा गया है, बहुत सारे नहीं, तीन श्रेणियों में बांटा गया है। पहला है डिम्ब अवस्था यानी कि the period of ovum, इस अवस्था को बीजावस्था भी कहते हैं। दूसरा है भ्रूण अवस्था, the period of embryo, यह अवस्था दो से लेकर आठ महीने तक होती है। इस अवस्था में जीव भ्रूण कहलाता है। फिर है गर्भस्थ शिशु अवस्था, the period of foetus, विकास की अवस्था आठ सप्ताह से लेकर जन्म काल तक की होती है। इस अवस्था के अंतर्गत भ्रूण अवस्था में जिन बाह्य व आंतरिक अंगों का विकास होता है वो निरंतर चलता रहता है। ये गर्भ अवस्था, शिशु अवस्था यानी कि तीन, हमारा जो जन्म से पूर्व की अवस्था है प्री नटल है, इसके तीन सब स्टेजेस हैं, ठीक है। उसके बाद से तीन सब स्टेजेस के बाद हम देखेंगे शैशव अवस्था यानी इन्फेंसी की अवस्था अवस्था इन्फेंसी की अवस्था में कौन सा आएगा? शैशव अवस्था भावी जीवन संरचना की आधारशिला होती है। व्यक्ति की अभिवृद्धि तथा विकास में शैशवावस्था का निर्णायक महत्व है। गुडने गुडेनेफ के शब्दों में व्यक्ति का जितना भी मानसिक विकास होता है उसका आधा तीन वर्ष की आयु तक हो जाता है। एडलर के मत में बालक के जन्म के कुछ माह बाद ही यह निश्चित किया जाता है कि जीवन में उसका क्या स्थान होगा। तो इस तरह से शैशवावस्था का डेफिनेशन दिया गया है। स्ट्रॉन्ग ने बोला है जीवन के प्रथम दो वर्षों में बालक अपने भावी जीवन का शिलान्यास करता है। यद्यपि किसी आयु में उसमें परिवर्तन हो सकता है, पर प्रारंभिक प्रवृत्तियां एवं प्रतिमान सदैव बने रहते हैं। यह अवस्था बालक के जन्म से लेकर दो वर्ष तक चलती रहती चलती है। जन्म के बाद पहले दो सप्ताह तक शिशु अपने बाहरी वातावरण के साथ पूर्ण रूप से समायोजन स्थापित कर लेता है। इस अवधि के अंतर्गत विकास की गति बहुत कम होती है। दो सप्ताह के पश्चात शिशु के विकास की प्रक्रिया बहुत अधिक तीव्र हो जाती है।
तो ये जो है इन्फेंसी की अवस्था को पूरी तरीके से डिटेल में बताया गया है, तो आप ये सारी अवस्थाओं को देख करके जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये अवस्था आपको लिखना होगा। हो सकता है कि आप ये आंसर जो है पढ़ने के बाद अपने वर्ड्स में करके लिख लें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये आपको समझाना जरूर होगा। तीसरा हमारा है अर्ली childhood, जिसको हम पूर्व बाल्यावस्था कहते हैं। यह विकास की यह अवस्था जो दो वर्ष से लेकर छः या सात वर्ष तक चलती है। इस अवस्था में बालक का विकास शैशवावस्था की भांति तीव्रता से नहीं होता है। पूर्व बाल्यावस्था में बालक बोलने संबंधी कौशलों तथा अन्य क्रियात्मक कौशलों जैसे गेंद फेंकना, चलना, दौड़ना, ठोकर मारना आदि क्रियाएं सीख जाते हैं। ये अर्ली childhood, इसका एज जो है दो से स्टार्ट होता है, छः या सात तक रहता है, दो से छः। उत्तर बाल्यावस्था लेटर childhood, ये छः या सात से स्टार्ट होकर के ग्यारह वर्ष तक रहता है। इस अवस्था में बालक में पूर्ण आत्मविश्वास और विभिन्न कौशलों का विकास होता है। विकास की इस अवस्था की मुख्य विशेषता बालक का समाजीकरण है। इसमें ज़्यादातर सोशलाइजेशन होता है, क्योंकि बच्चा जो है स्कूल गोइंग रहता है, तो स्कूल जाते समय बहुत सारे लोगों से मिलता है, अपने टीचर से मिलता है, अपने फ्रेंड से मिलता है, अपने सीनियर्स से मिलता है, तो यहाँ पे इसका सोशलाइजेशन ज़्यादा होता है उत्तर बाल्यावस्था में। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है हमारे इतने सारे जो अवस्थाएं हैं, ये सभी अवस्थाओं को आपको लिखना है इस तरह से डिटेल से, क्योंकि ये तो क्वेश्चन आता ही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आएगा तो लॉन्ग में आएगा। किशोरावस्था, एडोलेसेंस। किशोरावस्था अर्थात एडोलेसेंस का अर्थ है टू ग्रो मैच्योरिटी, मैच्योरिटी की तरफ जाना, परिपक्वता की ओर बढ़ना। यह अवस्था ग्यारह बारह से लेकर के, कंफ्यूजन इसीलिए है कि, कि हर फिलोसफर्स ने जो है अपने अपने थॉट दिए हैं। कोई ग्यारह तक मानता है, कोई बारह से मानता है, कोई अठारह तक मानता है, कोई इक्कीस तक मानता है, तो हम एवरेज लेकर के चलते हैं। तो ये अगर हम बारह से मानते हैं तो इक्कीस वर्ष तक, जैसे कि हमने देखा कॉलेजनिक ने तो इक्कीस साल तक बताया है, तो हम इसलिए इक्कीस साल तक इसको ले रहे हैं। ठीक है, इस अवस्था में शुरुआत जो है प्यूबर्टी पीरियड से आरंभ हो जाती है, मतलब जो स्टार्टिंग रहता है बच्चे का, जिसको हम पूर्व किशोरावस्था कहते हैं, उसमें प्यूबर्टी पीरियड रहता है। विकास की अवस्था में बालकों में विकास बहुत तीव्र गति से होता है, लड़कों की आवाज़ भारी हो जाती है एवं प्रजनन संस्थान में भी तेजी से परिपक्वता आ जाती है। विकास की इस अवस्था में किशोर एवं किशोरियों में विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण बढ़ जाता है, तो ये किशोरावस्था का है। प्रौढ़ावस्था भी हम देखेंगे, सिक्स नंबर प्रौढ़ावस्था यानी एडल्टहुड बोलते हैं। यह अवस्था जो है, सॉरी ये बारह नहीं होगा, ये इक्कीस होगा, ठीक है, क्योंकि वहां पे इक्कीस तक लिया था तो ये इक्कीस से ले रहा है।
उल्टा हो गया ये। या विकास की अवस्था इक्कीस वर्ष से लेकर चालीस वर्ष तक की अवस्था, इस अवस्था तक पहुंचते पहुंचते व्यक्ति व्यक्ति पूर्ण रूप से परिपक्वता को प्राप्त कर लेता है। व्यक्तियों में परिपक्वता को प्राप्त करने में व्यक्तिगत भिन्नताएं पाई जाती हैं, अर्थात कुछ व्यक्ति पूर्ण रूप से परिपक्वता को शीघ्र प्राप्त कर लेते हैं, कुछ देर से। प्रौढ़ावस्था में व्यक्ति पर भिन्न प्रकार की जिम्मेदारियां, कर्तव्य तथा उपलब्धियों को प्राप्त करने का भार बढ़ जाता है। तो ये होता है एडल्टहुड। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको करनी है हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैं बोलूँगी और ये आएगा भी तो आपका लॉन्ग में ये क्वेश्चन आता है, स्टेजेस को बताना। देखिए आप लोग को एडल्टहुड तक बता दिया गया है, वैसे ये क्वेश्चन जो है आता भी है तो किशोरावस्था तक ही हमें लिखना रहता है, बट आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा जो लर्न करने की चीज़ है ये, क्योंकि ये जो है ऑप्शनल में हमने अभी तक एमसीक्यूज जो भी देखा उसमें ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा हुआ था, और स्पेशली जिनके पास एमसी एमसीक्यूज ही आने वाले हैं इस पेपर से, उनको तो ये ध्यान में रखना होगा, नहीं तो आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे। कहीं पे शैशवावस्था एक से दो वर्ष है, जीरो से दो वर्ष है, तो कहीं पे तीन से चार वर्ष है, तो आप लोग कंफ्यूज रहोगे। तो ये अकॉर्डिंग टू फिलोसफर होता है, फिलोसफर्स का नाम और उनके अकॉर्डिंग जो है आ, उनकी जो है जो भी उन्होंने अपनी आ, बताई है अवस्थाएं, उसको आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आप लोगों का हो गया, सभी अवस्थाओं को मैंने समझा दिया। ये पहले के भी क्लासेस में जो हमारा आ, पहले जो चार बजे का हम क्लास जब लेते थे तो भी समझाया गया है। अगर अभी आपको और डिटेल में समझना है तो आप हमारे पुराने क्लासेस जो कि हम आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के देख सकते हैं। बहुत ही डिटेल में एक एक वर्ड को, एक एक चीज़ों को अच्छी तरीके से हमने समझाया है। अदरवाइज़ हम अभी यहाँ पे आंसर क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख रहे हैं, उसका आंसर आपको कैसे डील करना है, लिखना है, वो बताया जा रहा है। तो ये आपके हो गए हिंदी का। इंग्लिश का भी वही है, stages and development, form of infancy to adolescence है। देखिए यहाँ पे भी दिया हुआ है, और ये रॉस के अकॉर्डिंग है, फिर उसके बाद से शैले के अकॉर्डिंग है, फिर यहाँ पे कॉलिस्निक के अकॉर्डिंग है। इसी तरह से सबके अकॉर्डिंग अलग अलग अवस्थाएं होती हैं। इन्फेंसी पीरियड है, childhood पीरियड है, फिर एडोलेसेंस है। तो ये सारी की सारी अवस्थाएं आपको करना है। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्लास में फिर मिलूंगी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, जो कि अभी हम childhood का लेकर के चल रहे हैं, और इसको आपको कंप्लीट करते जाना है। अपना अगर लिखा आपने पहले से नोट्स बनाया तो उसको वी वी आई कीजिए, उसको लर्न कीजिए। फिर मिलूंगी, till then have a nice day.